हाय फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Deepa's Kitchen Tadka में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गेहूं के आटे और आलू से बनने वाली recipe और ये बहुत ही कम सामान में कम टाइम में बनकर तैयार हो जाती है और जितनी कम टाइम में ये बनकर तैयार हो जाती है खाने में उतनी ही टेस्टी है। और अचानक से आपके घर में मेहमान आ जाए तो ये recipe उन्हें बनाकर खिला सकते हो या बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हो। तो चलो फिर recipe बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे एक कप आटा और इसमें हम दो चम्मच सूजी डालेंगे। तो सूजी से ये नाश्ता बहुत ही क्रंची बनती है। एक चम्मच हम कस्तूरी मेथी डालेंगे, एक चम्मच जीरा डालेंगे, स्वाद अनुसार इसमें हम नमक डालेंगे, दो चम्मच हम तिल डालेंगे। तिल का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छी आती है, ये देखने में भी अच्छी लगती है और खाने में भी अच्छी लगती है। तो अगर आपको नहीं पसंद है तो स्किप कर सकते हैं। और दो चम्मच हम oil डालेंगे इसमें और बारीक चॉप की हुई थोड़ी सी धनिया के पत्ते डालेंगे और अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए मिक्स हो चुकी है। तो इसमें से हम दो चम्मच आटा निकाल के अलग रख देंगे और अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक सख्त डो तैयार करेंगे। आटे को टाइट ही रखें, टाइट रखने से नाश्ता और भी ज्यादा क्रिस्पी और क्रंची बनेगी। और अब डो लगकर तैयार हो गई है तो इसे हम साइड में रख देंगे ढककर। और यहाँ मैंने गैस पर पैन चढ़ाया है। पैन में हम डालेंगे थोड़ी सी मूंगफली के दाने, दो साबुत लाल मिर्च डालेंगे और थोड़ी सी हम जीरा डाल देंगे और हल्की सी इसे हम भून लेंगे। और अब ये भून चुकी है तो हम ग्राइंडर जार में डाल के इसे पीस लेंगे। इसका फाइन पाउडर हमें नहीं बनाना है, दरदरा ही रखना है। और पिसकर तैयार हो गई, आप देख सकते हो दरदरा ही मैंने रखा है इसे। तो अब मैंने यहाँ पर लिया है बॉईल किया हुआ आलू, इसे मैंने मैश कर लिया है। और अब हमें इसमें डालना है मूंगफली के दाने जो हमने पीस कर रखा था। और थोड़ी सी हम इसमें डालेंगे काला नमक यानी कि black salt, स्वाद अनुसार डालेंगे इसमें नमक। थोड़ी सी हम बारीक चॉप की हुई हरी मिर्च डालेंगे और एक चम्मच के करीब chat masala डाल देंगे। थोड़ी सी डालेंगे बारीक चॉप की हुई धनिया की पत्ती और अब इसे हम मिक्स कर लेंगे। आलू मसाले को हमने मिक्स करके तैयार कर लिया है। अब हम आटा ले लेंगे और आटे को हमें अच्छे से सॉफ्ट कर लेना है और इसको तोड़ के हम दो भाग में इसका लोई बना लेंगे। थोड़ी सी सूखे आटे में हम इसे डस्ट कर लेंगे और इसे बेलना है हमें रोटी की तरह, जैसे हम रोटी बनाते हैं ना उस तरह से हमें बनाना है, लेकिन रोटी से थोड़ा हम मोटा ही इसे रखेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमें बेल कर तैयार करना है और हमें इसे लंबाई में बेलना है और अच्छे से आलू की फिलिंग हमें लगा देना है चारों तरफ। और अब इसे हम रोल कर लेंगे और चाकू की मदद से हम इसे कट कर लेंगे। तो इस तरह से हमें कट करके तैयार करना है, आप देख सकते हो। और अब जो हमने आटा अलग करके रखा था ना, उसमें हम डालेंगे एक चम्मच तिल और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक हमें पतला सा बैटर तैयार करना है। हमें बैटर को गाढ़ा नहीं रखना है, पतला ही रखना है। इस तरह से हमें बैटर बनाकर तैयार करना है। तो गैस पर मैंने तेल रख दिया था गर्म होने के लिए। तेल गर्म हो गई है और एक एक पीस हम बैटर में डिप करेंगे। डिप करके हमें oil में डालना है और नाश्ते को हम लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। तो पहले हम एक साइड से इसे पकने देते हैं, फिर दूसरी साइड से इसे हम पलट के पकाएंगे। तो इस तरह से हमें गोल्डन होने तक इसे पकाना है। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी recipe आपको पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ मेरी वीडियो को शेयर करें और ऐसी ही न्यू मज़ेदार recipe के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आप देख सकते हो नाश्ता अच्छा गोल्डन हो गई है, यानी कि अच्छे से पक गई है। तो अब इसे हम निकाल लेंगे। और फ्रेंड्स आप देख सकते हो बहुत ही क्रंची, बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता बनकर तैयार हो गई है और खाने में बहुत ही लाजवाब है। तो इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स, आप समोसे खाना भूल जाएंगे।